Hey guys, welcome back to my channel. Radhe Radhe, good morning. कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो यहाँ पे मैं चली मॉर्निंग वॉक के लिए और आज काफ़ी लंबे लंबे समय के बाद मैं ब्लॉग शूट कर रही हूँ, क्योंकि टाइम नहीं मिलता है तो फिर ब्लॉग शूट नहीं कर पाती हूँ। और काफ़ी लंबे समय के बाद मैं अभी ब्लॉग लेकर आई हूँ। अब हो सकेगा तो कंटिन्यू करूँगी, अब तो नहीं बोलूँगी कि मैं कंटिन्यू करूँगी, पर हो सकेगा तो मैं कंटिन्यू ही करूँगी। कम से कम वीक में दो बार तो ब्लॉग अपलोड करूँगी ही करूँगी। और यहाँ पे मैं मॉर्निंग वॉक से वापस आ गई हूँ, आप देख सकते हो। और इतनी थकान लग रही थी, मतलब बहुत टाइम के बाद मैं मॉर्निंग वॉक स्टार्ट किया मैंने, तो बहुत थकान लग रही थी मुझे। उसके बाद फिर मैं आके अपना जो डेली रूटीन है, योगा करना, एक्सरसाइज करना, तो थोड़ा बहुत करती थी मैं, अभी अभी बहुत ज़्यादा नहीं करती थी। और अब मैं फिर से स्टार्ट करती हूँ, क्योंकि हेल्थ को लेके थोड़ा सा मुझे बड़े, बड़ी टेंशन हो रही थी, तो इसी वजह से मैंने फिर से अपनी ये एक्सरसाइज वगैरह जो जो है वो सारा कुछ फिर से स्टार्ट किया है। तो यहाँ पे मैं अपने बालों को अच्छे से बांध लेती हूँ, उसके बाद फिर एक्सरसाइज करेंगे, क्योंकि फिर ये चोटी खुल जाती है ना, तो इसी वजह से मैं पहले अपने बालों को मैंने अच्छे से बांध लिया है। और इतनी ज़्यादा गर्मी लग रही थी ना कि जब मैं पाँच बजे गई थी मॉर्निंग वॉक, तभी इतनी ज़्यादा धूप, मतलब इतनी ज़्यादा गर्मी लग रही थी मुझे उस टाइम पे। और फिर थोड़ी देर के बाद ही धूप निकल आई, तो फिर तो मुझे ऐसा लग रहा था कि चार बजे ही जाना चाहिए फिर तो मॉर्निंग वॉक में। यहाँ पे मेरे जूते के लेस जो थे वो खुल गए थे और फिर मैंने उनको बांधा और फिर फटाफट से अपनी एक्सरसाइज कंप्लीट की। फिर अब चलते हैं अंदर रूम में और थोड़ा सा रिलैक्स करते हैं। अपना जो रूटीन है वो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अब मॉर्निंग रूटीन जो कि मेरे Laddu gopal का रूटीन है वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, तो ब्लॉग में बने रहिएगा। और अगर मेरा ब्लॉग थोड़ा भी अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को और शेयर कर दीजिएगा मेरे ब्लॉग्स को और एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पे मैं अब मॉर्निंग में ये देख सकते हैं, मैं तो नहा नहा कर गई थी, फिर भी मैं आकर फिर से एक बार नहाती हूँ। तो यहाँ पे मैं अपने Laddu gopal को उठा देती हूँ और उन उसके बाद उनका जो रूटीन है, पानी वानी पिलाना, दूध पिलाना, वो सब करूँगी। तो अभी तो मैं पानी ही पिला रही हूँ, फिर थोड़ी देर के बाद दूध पिलाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैं इनको पानी पिला देती हूँ। उसके बाद फिर उनको ले जाके आसन में बैठाऊँगी बाद में। पहले अपने लाला को यहाँ पे अच्छे से पानी वानी पिला देती हूँ और फिर ले जाके बैठा लूँगी। तो ये तो मेरे लाला का मॉर्निंग रूटीन आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ मैं। और यहाँ पे मेरा बेटा भी सोया हुआ है, देख सकते हैं सुबह का टाइम है, ये देख सकते हो कैसे सोया। और फिर अपने Laddu gopal का बिस्तर ठीक कर देती हूँ यहाँ पे, देख सकते हैं।
गाइज़ यहाँ पे अपने Laddu gopal का बिस्तर विस्तर ठीक करूँगी। मतलब ये मेरा डेली का रूटीन है जो आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ और इतना टाइम नहीं मिल पाता कि मैं ये रोज़ रोज़ ब्लॉग अपलोड कर मतलब ब्लॉग शूट कर पाऊँ, इसीलिए ना जल्दी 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 सारे काम करने रहते हैं और मैं ब्लॉग अप शूट नहीं कर पाती हूँ, बार बार अपलोड का रहा है। और उसके बाद फिर मैं यहाँ पे चलते हैं, ये मेरे जो जितने गमले मैंने रखे हैं ये सारे गमलों में मैं पानी डाल देती हूँ, क्योंकि फिर ये पूरे दिन मैं भूल जाती हूँ, चली जाती हूँ, उसके बाद इनमें फिर पानी वानी नहीं डाल पाती हूँ तो पूरे पौधे सूख जाते हैं। और अभी इसीलिए जल्दी जल्दी से सारे पौधों में पानी डालूँगी और फिर उसके बाद फिर बाकी जो काम है ना मेरे वो सब मैं बाद में करूँगी। सबसे पहले मैं पौधों में पानी डाल देती हूँ जिसमें पूरे दिन वो ठीक ठाक रहें। तो यहाँ पे पौधे क्योंकि बहुत ज़्यादा सूख रहे थे और बहुत ज़्यादा गर्मी भी होती है रायपुर में, आप देख सकते हो कि इतनी तेज़ धूप हो गई थी। जब मैं यहाँ पे पानी डालने के लिए मैं गमलों में आई थी तो तभी मुझे इतनी ज़्यादा गर्मी लग रही थी और मैं मॉर्निंग वॉक करके आई तब से मुझे बहुत ज़्यादा गर्मी लग ही रही थी। पर फिर भी अपना काम तो मुझे करना ही है, जो डेली रूटीन है वो तो मैं कर ही रही हूँ और आप लोगों के साथ शेयर भी कर रही हूँ कि जो जो चीज़ें मैं डेली करती हूँ वो सारा कुछ आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो गाइज़ प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि इतनी मेहनत लगती है ना ये ब्लॉग बनाने में और फिर उसको एडिटिंग करना, ये सारा कुछ, तो प्लीज़ मेरी मेहनत के लिए एक लाइक कर दीजिएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं अब मैंने पौधों में पानी डाल दिया और फिर चलते हैं घर के अंदर। तो ये देख सकते हैं, और फिर यहाँ पे मैं अप, अपनी ब्लैक कॉफ़ी पीऊँगी और पूरा ये कबाड़ जितना आपको दिख रहा होगा ना ये सारा कबाड़ वबाड़ साफ़ करूँगी। तो अभी तो मैं पूरा मंदिर साफ़ कर रही थी इसलिए इतना ज़्यादा फैला हुआ है। और मैंने ब्लैक कॉफ़ी एक बार पी ली थी और दोबारा से पीऊँगी क्योंकि मुझे आ, फिर से बड़ा अजीब सा लग रहा था, तो मैंने सोचा कि एक बार दोबारा पी लेते हैं। और जब मैं मॉर्निंग वॉक करके आई थी तभी मैंने पी ली थी एक बार, और अभी यहाँ पे फिर से पीऊँगी। अभी Laddu gopal की मैंने पूजा वूजा कर ली है और देख सकते हैं मैंने उनको आसन बैठा दिया था, फिर पूजा वूजा करी, फिर पूरी साफ़ सफाई करी। और फिर यहाँ पे बेटे की स्टडी है जो कि बची हुई है, अभी पूरे होमवर्क बची हुई उसको करवाना है। तो मैंने सोचा कि पहले खाना बना लेते हैं और उसके बाद फिर अपने बच्चे का होमवर्क वगैरह वो सारा कुछ है जो भी है महीने भर का मैम ने जो दिया है स्कूल से जो उसे मिला हुआ है तो वो सब कुछ मैं उसको करवाऊँगी, क्योंकि स्कूल एक महीने बाद खुल जाएँगे तब तक वो होमवर्क चलता ही रहेगा, इतना सारा होमवर्क है, क्योंकि इनको तो करना नहीं है, इनको तो खेलने से फुर्सत नहीं है। तो इसीलिए मैं सोची कि पहले खाना बना लेती हूँ और खाना बनाने के बाद फिर मैं होमवर्क करवाऊँगी। तो जब मैं किचन में आती हूँ तो मुझे बहुत ज़रूरी प्यास लगी हुई रहती है, क्योंकि मैं पूजा करके उठती हूँ और फिर मुझे इंस्टेंट पानी चाहिए रहता है, क्योंकि बहुत टाइम से मैं पानी यानी नहीं पीती हूँ। जब तक मैं नहाती नहीं हूँ, पूजा करती नहीं हूँ, तब तक मैं कुछ ना खाती हूँ ना पीती हूँ। तो बस अब ब्लैक कॉफ़ी इसलिए पी लेती हूँ क्योंकि मुझे, मैं मॉर्निंग वॉक करके आती हूँ तो मुझे थोड़ी अजीब सी क्या बोलना चाहिए, वीकनेस सी लगती रहती है, अजीब सा लगता रहता है, इसलिए मैं पी लेती हूँ। और उसके बाद फिर पानी पानी तो मैं morning में भी पी लेती हूँ, ऐसा नहीं है, जब ब्रश करके आती हूँ जब भी मैं पी लेती हूँ। और फिर उसके बाद कॉफ़ी वॉफ़ी जब मैं मॉर्निंग वॉक करके आती हूँ तब पी लेती हूँ। फिर भी मुझे बहुत टाइम हो जाता है, उसके बाद पूरा काम करना रहता है। फिर काम करने के बाद फिर ये देख सकते हैं मैं फिर किचन में जब आ, पूजा पाठ सब कुछ करके फिर आती हूँ किचन में, तो फिर लगता है मुझे फिर पानी बहुत ज़ोरों से प्यास लगी रहती है तभी पी लेती हूँ। और उसके बाद फटाफट से यहाँ पे दाल चावल सब्जी रोटी जो जो है वो सारा कुछ बनाऊँगी। यहाँ पे मैंने इसमें दाल लगा दिया है कुकर में और एक तरफ हलवा बनाऊँगी kanha ji को भोग लगाने के लिए। अभी मैं आज लेट हो गई हूँ पूजा करने में क्योंकि मैं साफ़ सफाई कर रही थी ना, पूरा मंदिर वंदिर साफ़ कर रही थी, तो इसीलिए मैं लेट हो गई हूँ आज। तो जल्दी जल्दी से फिर भी मुझे अभी है साढ़े ग्यारह बज गए थे और फिर मैं अपने kanha ji को आज मैंने अभी कुछ भी भोग नहीं लगाया था और कुछ था भी नहीं, तो मैंने सोचा क्या ही बनाऊँ और हलवा बना रही थी मैं। यहाँ पे खाने की तैयारी भी करते जा रही थी साथ ही साथ, क्योंकि मुझे पार्लर जाना है, तो साथ ही साथ मैं अपने पार्लर जाने से पहले जल्दी जल्दी खाना वाना बना के खिला पिला के फिर मैं रेडी सब कुछ करके फ्री हो जाती हूँ, उसके बाद जाती हूँ। तो यहाँ पे सब्जी वब्जी कट करके रख दिया है और अब दाल भी लगा दिया है। जब तक दाल पक रही है, हलवा बन रहा है, तब तक मैं अपने दूसरे काम कर लूँगी। यहाँ पे ये देख सकते हैं हलवा बनकर जल्दी से रेडी होगा और मैं जल्दी से kanha ji को भोग लगाऊंगी। उसके बाद दाल चावल बाद में। यहाँ पे मेरा बेटा पढ़ाई कर रहा है और अभी हम उज्जैन गए हुए थे, तो वहाँ से ये महाकाल की टी शर्ट लाया हुआ था, तो उसी टी शर्ट को उसने वेयर की हुई है। और यहाँ पे आ, मैंने ये लाला के लिए भोग जल बना लिया और फटाफट से अभी ले चलते हैं और उनको भोग लगाते हैं। तो यहाँ पे मैंने ढक के रख दिया, जो बचा हुआ था उसको ढक के रख दिया इंडक्शन के ऊपर ही। और अब यहाँ पे बेटा आ गया तो मैं उससे बात करने लगी। उसने उसको लगा कि मैंने पूरा ही रख दिया है प्लेट में, उसको दिखा दिया खोल कर कि रखा हुआ है। और यहाँ पे तुलसी नहीं थी तो तुलसी लेने के लिए मैं आई हुई थी, आ, क्योंकि बिना तुलसी के तो लाला को भोग लगेगा ही नहीं। तो यहाँ पे मैं तुलसी दल लेकर आई और फिर तुलसी दल इसमें रखा। और ये बहुत इम्पोर्टेंट होता है विष्णु भगवान Laddu gopal की पूजा में कि ये तुलसी दल होना बहुत इम्पोर्टेंट होता है, तो इसलिए मैं इसमें जल्दी से लेकर आई और जल्दी जल्दी फटाफट भोग लगाया। फिर फटाफट खाने में लग जाना है, खाना बनाने में। तो खाना वाना बनाया, फिर खिलाया पिलाया। उसके बाद ये मैं कहाँ जाने की तैयारी करने लगी, तो मैं जा रही हूँ आरू को उसके कोचिंग छोड़ने के लिए, मतलब जहाँ पे वो पढ़ाई करता है तो थोड़ी दूर है, वो वहाँ पढ़ाई करता है और उसी छोड़ने के लिए हम जाएंगे हस्बैंड वाइफ। और ये अब वीक में तीन बार इसका नियम ही रहेगा।
तो ये देख सकते हैं मैं रेडी हो गई थी और ज़्यादा कुछ किया नहीं, बस रेडी हो गई। और अब इसको चलते हैं छोड़ने के लिए। तो गाइज़ मेरा ब्लॉग कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके भी बताइएगा और एक लाइक मेरी मेहनत के लिए दे दीजिएगा। तो यहाँ पे आ गया है मेरा बेटा अपने मैम के घर। अब इस ब्लॉग को करते हैं यहीं पे एंड, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए राधे राधे एंड कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा ब्लॉग कैसा लगा।